Hello everyone, welcome back to our new video. तो स्वागत है भाई आपका एक और नई वीडियो में, जिसमें हम मल्टीप्लेयर का एक और गेम लेके आए हैं। इसमें सीन क्या होता है ना कि अपोनेंट मेरे को चैलेंज कर देता है कि मैं ही जीतूंगा, ऐसा करके वो खुद के लिए बोल रहा होता है। तो भाई मेरे को खुन्नस चढ़ जाता है और देखो मैं अपोनेंट की कैसे बजाता हूँ इस गेम में। खैर मैं टॉस जीत जाता हूँ, अब पहले मैं बैटिंग करने का फैसला करता हूँ और फिर देखो मैं कैसे अपोनेंट को बजाता हूँ। काफ़ी बग्स भी है इस गेम में, काफ़ी बार डेड बॉल दे देता है एम्पायर, कई बार तो मेरे लिए भी दे देता है, कई बार अपोनेंट के लिए भी दे देता है। अपोनेंट को भी फायदा नहीं होता जब मैं आउट हो जाता हूँ, और जब मैं छक्के मारता हूँ तो मेरे को भी फायदा नहीं होता जब डेड बॉल हो जाता है। खैर ये विलियम से शुरुआत करता है जो लेफ्ट हैंड स्पिनर है, तो पहली ही गेंद ये डालने आता है और देखो क्या मज़ेदार चीज़ होता है। यहाँ पे सीन क्या होता है ना कि दूसरा होता है, ज़्यादा तेज़ आता नहीं है, इसलिए मैं शॉट खेलने का पहले मैं ट्राई ही नहीं करता।
शॉट पर नियंत्रण बिल्कुल नहीं रख पाए इस बार।
मैं कहता पहली बार थोड़ा ड्राइव करके देखते हैं कैसे क्या सीन होता है। तो इस गेंदबाज का भी यही सीन है ना, ब्रॉन्ज के सारे भाई पता नहीं क्यों एक ही लेंथ पकड़ के गेंदबाजी करते हैं।
एरियल रूट चुना है इस बार।
यहाँ मैं भाई शॉट लगा देता हूँ लॉफ्टेड वाला, और सीन क्या होता है यहाँ ये कैच छूट जाता है।
जी नहीं, फील्डर ने एक कैच छोड़ के जीवन दान दे दिया बल्लेबाज को।
ब्रॉन्ज के जितने नए नए प्लेयर आ रहे हैं ना, ये ज़्यादातर तो कैच पकड़ते नहीं है, ये बहुत सारे कैचेज छोड़ता है इस मैच में, तो मेरे को भी फ़ायदा होता है भाई। फिर उसी लेंथ पे, सेम लेंथ पे ये सारी गेंदें डालना होता है। तो इस बार भाई मैंने अपना पका पकाया हुआ स्लॉग स्वीप निकाला, पर यहाँ क्या सीन होता है कि दो ही रन मिलता है।
गेंद को हवाई यात्रा पे भेजा है।
शॉर्ट टाइम भी हुआ होता रहता है, लेकिन बल्ले पे परफेक्ट तरीके से बैठी नहीं रहती है, जिसकी वजह से मुझे दो ही रन मिलते हैं। फिर वही लेंथ और फिर वही, इस बार मैं लेग साइड पे खेल देता हूँ और यहाँ फील्डर होता है तो एक ही रन मिलता है, क्योंकि वानखेड़े है तो ज़्यादा बड़ा ग्राउंड नहीं है, तो एक ही रन मिल पाता है।
गैप में खेला और एक रन चुरा लिया।
अब यहाँ सीन क्या होता है, फिर ये इसी लेंथ पे डालता है और फिर मैं यहाँ पे स्लॉग स्वीप करता हूँ, लेकिन ये स्लॉग स्वीप टाइम नहीं हुआ होता है खास तौर पे, और यहाँ फील्डर के लेटने की वजह से ना भाई मुझे तीन रन मिल जाता है।
एरियल रूट चुना है इस बार।
पता नहीं क्यों, पता नहीं किस बात का फील्डर हर जगह लेट जाया करता है आरसी में, मेरे को यही समझ में नहीं आती। अगली बॉल भी सेम लेंथ की होती है, मैं यहाँ सोचता हूँ ड्राइव करके एक रन निकाल लूँ, लेकिन नहीं होता है, एज लग जाता है और मैं एक रन तो कैसे भी करके ले ही लेता हूँ।
और ये बल्ले का किनारा लगा पर बल्लेबाज बचे।
एक रन तो नहीं रुकता, अगर आप ड्राइव करते हो ना तो एक दो तो आप आराम से निकाल सकते हो। अब यहाँ ये तेज़ गेंदबाज लेके आता है और पहली ही गेंद लेग साइड पे मैं खेलता हूँ और यहाँ भी फील्डर होता है तो यहाँ भी एक रन ही मिला होता है।
हवा में गेंद, गैप में खेला और एक रन चुरा लिया।
अभी मेरे एक ओवर में ना दस रन बन चुके होते हैं, एक ओवर एक बॉल में ग्यारह रन हो चुके होते हैं और ये सेम लेंथ पे गेंदबाजी कर रहा होता है। इस बार मैं थोड़ा कुछ उल्टा शॉट खेलने जाता हूँ, लेकिन फिर मैं डिसीजन चेंज कर देता हूँ। मैं कहता हूँ फिर अपना स्लॉग स्वीप ही निकालूँ और फिर मैं स्लॉग स्वीप पे इस बार फ़ायदा होता है, कनेक्शन थोड़ा ठीक ठाक हो जाता है, टाइमिंग थोड़ी ठीक नहीं होती है, लेकिन चार रन मिल जाते हैं।
बढ़िया तरीके से खेला गया ये शॉट, चार रन मिलेंगे।
यहाँ देखो, यहाँ इसने मुझे चैलेंज कर दिया होता है। अब मेरा दिमाग होता है कि मैं इसको कुछ रिप्लाई करूँ, ये सोचते सोचते भाई मैं उल्टा ही शॉट खेल बैठता हूँ और मैं कैच दे देता हूँ।
और ये आउट, गजब की फुर्ती दिखाई है फील्डर ने यहाँ।
या फिर मैं सोचता हूँ मैं इसको कुछ टाइप करूँ, लेकिन फिर मैं कहता हूँ मैं टाइप नहीं करूँगा भाई, मैं इसको मुंह से नहीं बोलूँगा, मैं गेम में ही खेल के ही दिखाऊंगा। फिर वही लेंथ होती है और फिर वही भाई मैं करने जाता हूँ और फिर वही सीन होता है, यहाँ उसने कैच टपका दिया होता है।
गेंद को हवाई यात्रा पे भेजा है। ओ ड्रॉप, ओ कहीं ये मैच ड्रॉप तो नहीं कर दिया जनाब।
ब्रॉन्ज के फील्डर में ना यही सीन होता है कि भाई कैच ज़्यादा टपकाते हैं। अब ये पता नहीं क्यों, लेकिन फिर मैं सोचता हूँ इसको मैं कुछ बोलूँ, लेकिन फिर मैं सोचता हूँ कि अब नहीं बोलूँगा, अब मैं करके ही दिखाऊंगा। फिर ये वही लेंथ देता है और इस बार फिर मैं अपना पका पकाया हुआ शॉट स्लॉग स्वीप निकालता हूँ और यहाँ फील्डर ऑलरेडी होता है तो यहाँ जाके मेरे को एक रन ही मिलेगा, क्योंकि ये थोड़ा नेटवर्क का भी इशू हो जाता है, इस वजह से मैं दूसरा भाग नहीं पाता हूँ।
एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलाड़ी।
अभी ये लेंथ अच्छी होती है, मैं थोड़ा नया वो शॉट लिया होता हूँ, वो मारने के चक्कर में भाई गोल्ड वाला शॉट वो मारने के चक्कर में भाई मैं थर्ड मैन पे वो प्रेस हो जाता है जॉयस्टिक और उधर चला जाता है, तो शॉट ही चूक जाता है।
बल्लेबाज को बस तीस गज के घेरे के बाहर रह सकते हैं।
अब ये फिर तेज़ गेंदबाज लेके आया और फिर ये वही लेंथ पे गेंदबाजी कर रहा है और इस बार फिर मैं लेग साइड पे मारने की कोशिश करता हूँ, लेकिन ये मिस टाइम हो जाता है और यहाँ कैच उठता है, लेकिन सीन क्या होता है यहाँ भी ये ड्रॉप कर देता है, तो मैं दौड़ के आराम से तीन रन ले लेता हूँ बिना किसी टेंशन के।
गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर। अरे ये क्या कैच ड्रॉप। गैप में खेला और एक रन चुरा लिया।
अब भाई आप कमेंट में बता देना कि आपको कौन सा शॉट ज़्यादा अच्छा लगा और कौन सी बॉल ज़्यादा अच्छी पड़ी, ये सब बताते रहना आप। फिर वही लेंथ होता है और इस बार मैं थोड़ा एडवांस शॉट यूज करता हूँ, मैं कहा ये तो अच्छे से कनेक्ट हो जाए, पर ये भी भाई टाइम नहीं होता है और मुझे दो ही रन मिलता है।
अच्छे से टाइम नहीं कर पाए इस बार।
तो अब यहाँ तक ना आधे इनिंग करीब करीब ख़त्म हो चुकी होती है और मैं समझ गया होता हूँ कि ये केवल स्पीड स्लो कर रहा है, मेरे को ज़्यादा टाइम दे नहीं रहा है।
अच्छा थ्रो, एरियल रूट चुना है इस बार।
फिर यहाँ मैं सोचता हूँ थोड़ा कवर पे मारूँ, लेकिन कवर पे भी नहीं जाता है। तो यहाँ आधे इनिंग में मैं एक चीज़ समझ गया रहता हूँ कि ये सेम लेंथ पे ही गेट डालने वाला है और भाई मेरे को ये स्पीड देने से रहा, मैं यहाँ पे दौड़ के तीन रन ले लेता हूँ ओवर थ्रो के चक्कर में।
बढ़िया गेम सेंस, जल्दी से बैकअप में आए और बल्लेबाज को अतिरिक्त रन लेने से रोका।
तो अब यहाँ पे मैं समझ गया रहता हूँ कि ये स्लोअर ही करेगा, स्पीड मेरे को देगा नहीं और उसी लेंथ पे करेगा। मैं यहाँ थोड़ा अपना गोल्ड शॉट खेलने का ट्राई करता हूँ, मैं अलग अलग शॉट ट्राई कर रहा होता हूँ पर भाई कनेक्शन नहीं होता।
हवा में गेंद वो लेकिन नहीं, ये गेंद हाथों से फिसल गई।
और ये देखो ये तीसरा या चौथा कैच साइड टपकाया होता है मेरा, ये तो अलग ही बकचोदी कर रहा होता है भाई, कैचेज पे कैचेज दे रहा है।
मैच ना फिसल जाए।
तो अब तो मेरा एकदम मतलब वो डर खत्म हो चुका है, मैं इधर उधर मार रहा होता हूँ। फिर ये शॉट खेलता हूँ और ये बहुत ही अच्छा कनेक्शन होता है, देख लो भाई, क्योंकि मैं तैयार होता हूँ कि अब ये धीमी ही गेंद करेगा और इसके लिए मैं तैयार हो गया रहता हूँ।
दमदार शॉट और ये छक्का, छक्के छुड़ाने वाला छक्का।
यहाँ से मैं अपना स्कोर बहुत अच्छा खींचता हूँ, ढाई ढाई ओवर में मेरे करीब उनतीस रन होते हैं, लेकिन यहाँ से आधे मैचेज में मैं क्या खेला होता हूँ भाई। इसके बाद से फिर एक चार रन मैं तैयार रहता हूँ सेम लेंथ के लिए, मैं थोड़ा सा रूम बनाता हूँ, स्लॉग स्वीप अपना निकालता हूँ, चार रन निकाल लेता हूँ।
खूबसूरत शॉट चार रन के लिए।
अब यहाँ से मैं तैयार रहता हूँ कि ये इसी लेंथ पे गेंद करने वाला है और मुझे उसी हिसाब से शॉट खेलना हो जाता है। यहाँ मैं थोड़ा सा लेट खेलता हूँ जानबूझ के, क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ कि क्या रफ्तार आ रही है गेंद की।
कमाल का ये शॉट, मिलेगा चौका।
तो ये थोड़ा सा स्लो आता है, ये भी शायद दूसरा ही होता है, स्लो आता है और मैं आराम से चार रन।
रनों की गति नियंत्रण में रखना चाहिए।
फिर ये उसी लेंथ पे करता है और इस बार फिर मैंने अपना स्लॉग स्वीप निकाला और छक्का मार दिया। पर यहाँ देखना अंपायर क्या करता है,
शानदार शॉट, दिल खुश हो गया इस शॉट को देखकर।
अंपायर ने इसको बाकायदा डेथ बॉल दे दिया, पता नहीं किस बात का, अंपायर कौन से नशे में है समझ में ही नहीं आ रहा।
अंपायर ने इस गेंद को डेड बॉल करार दिया।
मेरा छः रन खा गया भाई अंपायर ने। फिर अगली गेंद फिर वहीं होती है और फिर मैं तैयार होता हूँ स्लॉग स्वीप मारने के लिए। फिर मैं स्लॉग स्वीप मारता हूँ और ये टाइम थोड़ा सा लेट होता है लेकिन अच्छा खासा बल्ले पे होता है ना, तो इस वजह से मेरे को चार रन मिल जाता है, प्लेसमेंट अच्छी हो गई रहती है।
बढ़िया तरीके से खेला गया ये शॉट, चार रन मिलेंगे।
अब ये फील्ड बदल लेता है और फिर फिर मैं पीछे की साइड खेलना चालू करता हूँ और ये बहुत ही अच्छा कनेक्शन होता है और ये छः रन चला जाता है।
वाह वाह, बढ़िया छह रन।
तो भाई इस शॉट पे ना मैंने छः रन दो छक्के निकाल चुके करीब, मैंने बारह रन बना चुके इस शॉट पे।
मजा आता है इनको इस अंदाज में बल्लेबाजी कर।
फिर ये तीसरी गेंद वहीं और फिर मैं वही शॉट खेलने की ट्राई करता हूँ, लेकिन काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया रहता हूँ थोड़ा, तो इसलिए मैं सोचता हूँ कि पॉइंट पे खेल दूँ।
क्या कैच पकड़ा है, अद्भुत।
लेकिन यहाँ क्या सीन होता है भाई, सैम बिलिंग्स आउट हो जाता है। अब मोहम्मद हाफिज़ आ चुका है और फिर मैं अपने शॉट पे आ जाता हूँ वापस, लेकिन ये मिस टाइम हो गया रहता है, थोड़ा अर्ली हो गया रहता है।
गेंद फलक में, नीचे फील्डर, उसकी जान हलक में।
लेकिन ये तो कैचेज छोड़ने का मेरे को ये कंफर्म रहता है कि ये कैच ये छोड़ के ही मानेगा, क्योंकि भाई इसने पता नहीं क्या हाथों में पकड़ रखा है जो ये कैचेज छोड़े जा रहा है।
गैप में खेला और एक रन चुरा लिया।
अब फिर उसी लेंथ पे आता है और फिर मैं सेम शॉट खेलने जाता हूँ और इस बार कनेक्शन थोड़ा ठीक ठाक होता है कि हाथ में नहीं जाता है, पर यहाँ दो रन भाई मैं दौड़ के ले लेता हूँ।
हवा में दे मारा। एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलाड़ी।
आराम से मैं दो रन बना लिया होता हूँ यहाँ पे। अभी क्या सीन है ना, मैच अच्छे खासे चल रहे होते हैं, पर ये अपना तेज़ गेंदबाज नहीं, ये फिर स्पिनर ही लेके आता है।
स्पिन गेंदबाज को वापस लाया गया है। मजा आता है ऐसी फील्डिंग देखकर।
और फिर वही सेम लेंथ पे होता है और फिर ये शॉट मैं खेलता हूँ और फिर वहीं जाता है फील्डर के पास।
गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर। गैप में खेला और एक रन चुरा लिया।
ये गोल्ड शॉट है, लेकिन पता नहीं क्यों कभी-कभी ना अच्छा कनेक्शन होता है फिर भी ये चार रन नहीं जाता है।
बहुत ही महत्वपूर्ण होता है।
ये प्लेसमेंट होता ही नहीं है इस शॉट पे मेरे से अच्छे से, लेकिन मैं ज़्यादा खेलता हूँ। यहाँ मैं अपना गोल्ड शॉट निकालता हूँ जो मैं नया नया परचेज किया हूँ, और भाई तगड़ा वाला ये सामने डाउन द ग्राउंड चार रन मिलता है, मज़ा आ जाता है ये शॉट देख के।
सुंदर शॉट, गैप में सीधा चार रन के लिए।
इसके बाद से मेरे अंदर थोड़ी चुल होती है कुछ अलग करने की, अलग करने के चक्कर में भाई मैं रिवर्स स्वीप मारा, स्विच हिट एक्चुअली कह लो कि स्विच हिट मारने जाता हूँ मैं, लेकिन कनेक्ट नहीं होता है।
मुश्किल गेंद, बल्लेबाज संभल ही नहीं पाए इस गेंद को। हमें दे रहे हैं ये गेंदबाज।
अब फिर वही लेंथ पे गेंद होती है और यहाँ भाई सीन ये होता है कि मैं थोड़ा लेट नहीं होता हूँ, अच्छा खासा कनेक्शन लेने के चक्कर में थोड़ा जल्दी ही कर देता हूँ और यहाँ चार रन मिल जाता है।
बढ़िया तरीके से खेला गया ये शॉट, चार रन मिलेंगे।
अब अगली गेंद पे ना, अगली गेंद भी मैं कुछ ऐसा ही सोचता हूँ कि अभी स्लॉग स्वीप मारूँ, ये मारूँ, वो मारूँ, इस चक्कर में भाई मेरे दिमाग से उतर जाता है और जॉयस्टिक मैं काफ़ी लेट खींचा रहता हूँ, जिसकी वजह से शॉट कनेक्ट नहीं होता और मैं आउट हो जाता हूँ।
मिल गई सफलता। बल्लेबाज देखते हैं क्या होता है इस पर।
फिर अगली गेंद, फिर वही जगह, फिर वही सेम शॉट और यहाँ दो रन मिलता है।
गेंद फलक में, नीचे फील्डर, उसकी जान हलक में।
तो इस तरह से पाँच ओवर में हमने सत्तर रन बनाए। पहले ढाई ओवर में हमारा करीब उनतीस रन था, लेकिन उसके बाद से काफ़ी अच्छा कवर अप किया हमने।
बढ़िया थ्रो स्टंप्स के, और यहां पे पहली पारी समाप्त हुई।
ढाई ओवर में फोर्टी वन रन बनाए और काफ़ी अच्छा खासा आपने स्कोर कर दिया।
दो नहीं ग्यारह बढ़ना होगा इन ओपनर्स को।
अभी वो अपने गेंदबाज लेके आते हैं और मैं लोकी फर्ग्यूसन को लेके आता हूँ, भाई अपना इकलौता गेंदबाज।
रफ्तार से मुलाकात होगी। तेज गेंदबाज अटैक
अब देखना, अब ये तीन चार गेंदों में ना बहुत शानदार काम होता है। पहला मैं इन स्विंगर मारता हूँ, ये सामने मारने जाता है, पता नहीं कौन सा शॉट खेलता है, आउट हो जाता है।
मुश्किल में लग रहे हैं बल्लेबाज।
यहाँ ये आउट होने के बाद अपना एक नया बैट्समैन लेके आता है जे महमूद, इसको मैं आउट स्विंगर मारता हूँ, ये कनेक्शन ले लेता है, बहुत तगड़ा छक्का मार देता है।
अंपायर ने की है उंगली। नो फ्लाइंग जोन घोषित कर दीजिए इस मैदान को, क्योंकि गेंद गई है।
तो अभी यहाँ ना मैं एक और चीज़ ट्राई कर रहा हूँ, मैं कहता हूँ सेम लेंथ पे डालता हूँ और मैं इन स्विंगर डालता हूँ। तो यहाँ मैं सेम लेंथ पे डाला होता हूँ इन स्विंगर और यहाँ ये चोक कर जाता है और ये आउट हो जाता है।
क्लीन बोल्ड, गति से मात खा गए और।
अब सीन क्या होता है ये समझ में नहीं आता है कि ये एग्जिट कर दिया होता है या फिर भाई गेम इसको बाहर फेंक दिया होता है इंटरनेट की वजह से, लेकिन जो भी होता है ये यहाँ से चला जाता है और ये मैच कंप्लीट नहीं करता और इस तरह से मैं मैच जीत जाता हूँ। तो बस मैं यही बोलना चाहूँगा ना भाई कि ओवर कॉन्फिडेंस में किसी को चैलेंज मत किया करो कि मैं ही जीतूंगा ये हो, भाई गेम पूरा खेला करो, cricket कभी किसी का नहीं हुआ है और ये तो गेम है, तो इसमें तो भाई जो भी ले गया वो ले गया, तो किसी को चैलेंज मत दिया करो। देखो यहाँ ये एग्जिट कर देता है। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप लोग लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना वीडियो अगर अच्छी लगे तो, और कमेंट में बताना भाई कौन सा शॉर्ट आपको सबसे अच्छा लगा और कौन से नए शॉर्ट्स मैं परचेज कर सकता हूँ गोल्ड के, क्योंकि मैं गोल्ड के शॉर्ट और सारे परचेज करने वाला हूँ। तो सारे आप अपना शॉर्ट बता देना कि ये ये परचेज करो। और जिस जिस भाई को मेरे साथ खेलना है ना, तो अपन जल्दी लाइव स्ट्रीम स्टार्ट करने वाले हैं, जल्दी हम लोग साथ में खेलेंगे भी। और जिसको जिसको ऐड करना रहेगा फ्रेंड लिस्ट में बता देना भाई, उसको उसको ऐड भी मैं कर लूँगा। तो जल्दी अपन नया नया कुछ कंटेंट लाएंगे और हायर रैंक के मैचेज लाएंगे, तो आप लोग सब्सक्राइब कर देना और वीडियो लाइक करते रहना भाई। और काफ़ी लोग वीडियो पूरा देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते, नए जो यूजर्स आ रहे हैं सब्सक्राइब कर लो भाई, थोड़ा सपोर्ट करोगे तो अच्छा लगेगा। खैर अब चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। आप लोग अपना ख्याल रखो। और देखो यहाँ ये एग्जिट कर जाता है, यहाँ मैच खत्म। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, चलो बाय।